नमस्कार, मैं संदीटिवारी, आप सभी का आपके अपने आलारिस्ट्यूट टार्गिटान में स्वागत करता हूँ आप प्रदिन रात को 9 बजे मेरे साथ UP पुलिस कॉंस्टेबल और UPSI के लिए मैस्क की प्रिपरेशन करते हैं मैंने यह मोहिम यह सुरुवात पिछले सब्ता रविवार से प्रारम करी लगातार मैंने दो टॉपिक अच्छे लेबल पर प्रसनों की प्रैक्टिस के साथ पूरे कॉंसेप्ट के साथ कबर भी कराया आज की सूचना की आज की क्लास मैस की नहीं होगी आज की क्लास अस्थगित है इसकार्थे नहीं हैं की क्लासेस रोग दी गई हैं क्लासेज अपने निर्धारी समय पर प्रति दिन के विहाब पर चलती रहेंगी। कभी-कभी इस तरह के ब्रेक्स आपको देने जरूरी होते हैं। इसका कारड़ है कि इस समय यूपी पुलिस कॉंस्टेबल और यूपी एसाई की भरती की प्रक्रिया बड़ी तेजी के साथ आपके सामने आ रही है। लगातार सूचना है आपको मिल रही है। कन्फ्यूजन का बहुत बड़ा माहूल है। लोग परिसान हैं। कन्फ्यूजन इस बात की है कि भरती क्या सही समय पर होगी। और निशित तोर पर अगर भरती सही समय पर हुई तो क्या हम उस समय के लिए उस कंडिशन में हैं अपने आपको उस इस्थिती में देख रहे ह खुद के participation में अपना 100% हम दे सकेंगे, तो ऐसी भ्रामक स्थितियों से निकालने के लिए, समय के सही सदुपयोग के लिए, सही strategy बढ़ा के बना के पढ़ने के लिए, मैं यहाँ पर यह वीडियो आपके लिए प्रेसित कर रहा हूँ. पढ़ाई लिखाई का अपना एक standard होता है, अपना एक तरीका होता और सबसे बड़ी बात अपनी एक रड़नीती होती है. मैं आज कुछ मुख के बिंदों पर आपसे चर्चा करने जा रहा हूँ, कि अगर हम लोग यहाँ पर अगले एक से डेड़ महिने के अंदर, UP Police Constable के इतने बड़े पद, 62,242, UPSI के लगबग 3,000 पदों पर, अगर हम बेकेंसी देख रहे हैं, तो निसित तोर पर आपको आ ऐसे मौके बार-बार नहीं आते हैं, जिसका प्रमाण आप पिछले तीन से चार सालों से देख रहे हैं लगातार, वीडियो बनाने का उद्देश यही था, कि आपको पूरी एनरजी दे सकों, आपको उन भ्रामक सिच्वेशन से निकाल सकों, उन कन्फ्यूजन्स को दूर कर सकों, और सही दिसा और दसा दे सकों, तीन मिंदू मैंने यहाँ पर रखे हैं, जिसका पहला मिंदू मैं मुहर लगा चुका हूँ, गौर्मेंट की तरफ से भी मुहर लग चुका है, कि भरती आनी तैह हैं, आज नहीं, कल नहीं, दस दिन बाद नहीं, बीस दिन बाद न महीने डेड़ महीने के अंदर इस से जादा समय ना लेकर के अब भर्ती आपको देखने को मिलेगी, इन पदों पर देखने को मिलेगी, देश-प्रदेश के बहुत सारे इवा इसी भर्ती की जाह में बैठे हुए हैं, अच्छा ये कारण नहीं है क्यों आप नवकरी पाना च मैं जैसा समझ पा रहा हूं, सायद मैं सही हूँ, यह एक अलग प्रकार की उर्जा होती है, एक अलग प्रकार का जुनून होता है इस बर्दी को पहनने का, तो आपको जो भी पॉसिबल चाहिए जीवन में इस बर्दी को पहनने के लिए सितारे अपने कंदों पर जड़ने के लिए लोगों के सामने एक गर्व से खड़े होने के लिए तो आपको वह प्रयास इस दोरान लगातार करना होगा मैं सबसे पहले इसी बिंदु पर चर्चा किया कि भरती आपकी निस्चित है आनी ही आनी है तो जहिर सी बात समय की डिमांड होती उस कन्फियूजन में कि हम कितने समय में अपने आपको इस भरती के लिए प्रिपेर कर सकते हैं क्या-क्या मुख्य पार्ट होंगे जिसको हमें पार्टिसिपेट करना होगा क्यों हम confusions किस दौर से निकलें, क्यों जरूरी है इस तरह के दौर से निकलने के लिए कुछ बदलाव अपने जीवन में लाने हमें जरूरी है अपनी पढ़ाई लिखाई में जरूरी है, अपनी strategy, अपनी रणनीती में जरूरी है इनी सब बिंदों पर हम लोग चर्चा कर रहे है सबसे पहले आप को जानना जरूरी है, क्योंकि जिसकी भी बरती के लिए हम preparation करते हैं खास कर कि UPP, UPSI, हलाकि मैं मानता हूँ, आज की date में युआ बड़ा aware है आप सब इस समय सोचल मीडिया से लेकर, इलेक्ट्रोनिक मीडिया से लेकर, मीडिया के दौर में जी रहे हैं तमाम सरा के news, ख़बरें सुबह के होने से, रात के सोने तक आपको दिखती रहती हैं लेकिन कुछ authentic information, आपको कुछ authentic बगती से, authentic system से ही मिलती है और मैं यही system हमारा प्रयास करता है, कि हम आपको valuable जानकारी दें, valuable content ही बताएं जादा हम इधर उधर यूटूबर की तरह आपको घुमाएं, पलजाएं ना, भरमित ना करें और आपको असपष्ट clear कर दें, कि दो प्रकार से vacancies का, यहाँ पर बेट है, दो प्रकार की vacancies का, यह तो UP Police Constable, दूसरा UPSI बार बार मैं अपने sessions में भी और इस तरह के वीडियो में भी, दोनो vacancies का जिकर इसलिए करता हूँ और दोनो vacancies की तयारी को भी मैं एक रूप देने की कोशिस में लगा हूँ, क्योंकि इसमें सबसे बड़ा जो बिंदू है, इस चार साल का gap, जो पिछले चार सालों से आपने vacancy नहीं देखी है तो निस्ट तोर पर हमारा प्रियास हम सभी लोगों का एक समलित प्रियास दिखेगा, जिसमें आयू में संसोधन भी हो सकता है और इसके लिए हम लगातार मुहिम करेंगे, प्रियास करेंगे अगर आयू में संसोधन हुआ, तो मैंने कहा है कि लगबग 70% लोग ऐसे होंगे जो कि दोनों vacancies में participate करेंगे पुलिस में भी participate करेंगे और SI में भी participate करेंगे क्या हमारी तैयारी इस अस्तर की हो सकती है कि हम इन दोनों vacancies में बेहतर कर सके और सफल हो सके इसलिए दोनों vacancies की रूप रेखा को जानना अनिवार है हो सकता है कुछ लोग का अपना एक decided और cleared fact हो कि हम नहीं SI ही बनेंगे हमारा clear है कि हम constable ही बनेंगे तो दोनों के प्रारूप को समझ लेना जरूरी है constable के लिए मैंने पहले से discussion किया है या state government की UP police constable जिसका board है UP उत्तर प्रदेश police recruitment board जो प्रोनती board है जो परिच्छा कराता है प्रारूप परिच्छा का online है UP police का आप ध्यान से देखेंगे दोनों में कई सारे variation changes दिखेंगे दो घंटे का duration है 150 questions का यहाँ पर set होता है दो marks हरे questions के लिए मिलते है 0.25 परथात 14 mark आपका जो है negatives के लिए cancel होता है हिंदी और इंग्लिस दोनों में आपको यहाँ पर exam देने को मिलता है online written exam होगा, document verification होगा, PhD physical standard test होगा physical efficiency test PETB होगा अगर UPSI की बात करे, प्रोनिस पुरंती board एक ही है UPSI की परिच्छा है, particular को मैं explain करता हूँ state government कराती, online कराती, 2 घंटे का होता, 160 question होता है फरक देखिए, पहला यह आया 160 और 150 यहाँ पर हमें 2.5 marks जैसे इसमें 2 number मिलते थे, एक question के सही होने पर यहाँ पर direct आपको धाई questions, धाई marks मिलता है लेकिन आप check करेंगे तो देखिए, एक चीज यहाँ पर काफी हद तक दोनों में variation create करेगी ही करेगी यहाँ पर प्रतेक section में, जैसे 4 sections आपको इसमें भी face करने होंगे और इसमें भी face करने होंगे, दोनों के cellways को मैं explain कर देता हूँ और मैंने अल्रडी किया भी है syllabus, content, उनके term, उनकी difficulty label बहुत फरक होता है, दोनों में बहुत changes होते है question की संख्या में भी change है, अलग-अलग बिसेओं के question की संख्या में भी change है लेकिन एक चित ध्यान दीजिएगा, कि यहाँ पर 35% जैसे उसमें क्या है, negative marking है आपको यहाँ पर negative marking भले नहीं देखने को मिल रही है बट एक बिसे में, हर बिसे में 35% minimum marks यहाँ पर आवस्यक है और overall अगर सोचे तो 50% आवस्यक है जैसे ऐसा सोच रहे हैं कि हमें math आती है या नहीं आती है, छोड़ दे तो इससे काम नहीं चलने माला UPSI के लिए आपको math में भी अगर 40 question है तो 40 का 35% आपका clear होना जरूरी है ठीक है, 40 का 35 लग 14, 15, 16% questions आपके सही सही होने ही होने चाहिए उसी तरह से overall में overall 50% आपका marks clear होना चाहिए मतलब 50% आपको यहाँ पर achieve करना पड़ेगा overall में और minimum में 35% यह कुछ basic जानकारियां थी लेकिन साथ-साथ और आप देखेंगे selection process को लेकर के online written exam nations है document verification, physical standard और physical efficiency test है जिसको लेकर के 3 total यहाँ पर update दिये गए है तो main मैंने कहानक जिस exam को आप participate करने जा रहे हैं उस exam की कुछ तकनीकी जानकारी या उसकी basic जानकारी तो आपके पास atleast होनी ही होनी चाहिए हम लोग यहाँ पर जो सबसे इसके आगे की बात करते हैं कि हम तयारी को कैसे करें जैसे हमने यहाँ पर अभी एक start किया कि रात को 9 बजे मैंने mass को ले करके एक session आपको देना शुरू किया मैंने दो topic कराये भी और आप सुईकार कर सकते हैं कि आपको बेतर तरीके सुन topic का confidence उन topic पर confidence आया भी होगा मैंने unit digit कराया complete ठीक है अब आपको इस पर समस्या नहीं आएगी मैंने आपको जो है trailing zero कराया अतलब अंतिस से सुनने को count करना कराया इसमें भी आपको समस्या नहीं आएगी लेकिन आपकी बहुत बड़ी demand पर बहुत बड़ी मांग पर संस्थान का प्रतेक वर्ग, प्रतेक वाँ-पार्थ जो आपकी परिछा के लिए जरूरी है जिसमें reasoning जरूरी है, ठीक है जिसमें हिंदी जरूरी है जिसमें GKGS जरूरी है जिसमें मूलविधी जरूरी है इस सारा भाग हम लोग यहाँ पर अब कबर कराने जा रहे हैं मतलब इसको भी हम involve करने चल रहे हैं अगले एक से दो दिनों के अंदर इसका process भी आपको देखने को मिलेगा देखो यह हो गई YouTube की गतिविधियां इमांदारी से कहूं यहाँ पर हम प्रयास करते हैं आपका effort यहाँ पर ह एक traditional और एक strategic हमें सुनने से पढ़ाई करनी हो जीरो से आपको हाथ पकड़ करके लिखाने की और पढ़ाने की बात हो उसका सही तरीका होता है batches में जॉइन करना मैं नहीं कहता हूं कि आप हमारी batches को जॉइन करें मैं नहीं कहता हूं कि आप जो है केवल coaching के ही भरोसे अप नहीं कर सकते हैं ऐसे में एक संस्थान की बड़ी भूमिका होती है आपको लेकर चलने की आपको परिच्छा का महोल देने की आपको बिसे को समझाने की परिच्छा से रिलेट कराने की परिच्छा के प्रसनों को फील कराने की पूरी तरह से परिच्छा के environment में लाने की और अलग-अलग course content के माध्यम से हम सभी ने work में काम किया है और इस प्रयास में हम फिर से लगने जा रहे हैं पुरी team के साथ हम रवी सर, अमरेश सर, मोहिस सर, गौरो निरंजन सर, गौरो पांडे सर, राजकुमार सर, यनके सर जितनी पूरी हमारी team है, जो आपको लगातार services देती रही है UPP, UPSI के शेतर में हम लोगों ने एक बहतर team और बहतर strategy बना रखी है और research कर रखा है, ऐसा नहीं कि हम ऐसे हवा में आए मैंने आपको जैसे पढ़ाना सुरू किया, तो मैं अपने ही बिसे की अगर बात करूँ, तो मैंने असपस्ट किया कि हम पढ़ा तो रहे हैं, हमें trailing zero ऐसा नहीं कि किवल UPSI में पढ़ाना होता है और भी परिच्छा हैं जहाँ पर trailing zero, unit digit हमें पढ़ाना होता है बट इस trailing zero, unit digit या जो भी topic में आगे लेकर आऊंगा इसको मैं यहाँ पर पढ़ा रहा हूँ तो इसकी कितनी importance है इसके प्रस्णों में variation कैसा है, इसके प्रस्णों में UPP का label कहा है, UPSI का label कहा है कहां से approach की start होगी और कहां पे approach की ending होगी क्या zero से end तक हम कबर कर पार, इसके लिए proper research मैंने कर रहा है और मैरा पहला वीडियो आप जब देखोगे math को लेकि जो मैंने basic बनाया है तो उसमें मैंने सबस्पस्ट किया है मैंने बताये हैं कि आपकी परिच्छा जब से हुई है UPSI की, UPP की तब से इस topic से कितने-कितने प्रस्ण पूछे गए है कौन-कौन सा प्रस्ण पूछा गया है मैं आपको guarantee दे रहा हूँ कि इस research से अगर आप काम करोगे इस practice से इस effort से काम करोगे तो आपको कभी समस्या नहीं होगी और यह प्रयास YouTube पर हमारी practice के तौरान तो आप देखेंगी देखेंगे अगर हम batch में मिलते हैं तो इसका एक अलग प्रकार का approach आपको देखने को मिलेगा मैं संस्थान की तरफ से आप सभी को invite करता हूँ कि अगर आप मेहनत करना चाहते हैं जुजहारू बनकर effort करना चाहते हैं और हमारी team पर भरोसा रखते हैं तो आपको देर ना करते हुए क्योंकि जैसे ही परिच्छा का notification आएगा आपको ज़्यादा वक्त नहीं मिलेगा तीन से चार महिने मुश्किल से आपको मिलेंगे इस परिच्छा को फेस करने में सियोर मान के चली उस समय बस जल्दबाजी में जल्दबाजी में क्योल कोरम पूरा करने की बात होती है मैं आप सभी का मैं सभी को invite करता हूँ कि आप हमारी basic batches में हमारे उस संकल्ब की batches में हमारे उस रड़निती में हमारे उस part में आप हिस्सा बने आपको सबसे बहतर और बहतर औरों से बहतर आपको एसास होगा यह हमारा आपको दावा है हमारा विस्वास है मैं आपको उस batches में जुड़ने का process समझाऊँगा जिससे कि आप हमारी इन batches से जुड़कर proper way में अपनी strategy को अपनी पढ़ाई को पूड़ कर सकते हैं हमारी UPSI के batch में अगर आप जुड़ते हैं तो उसके लिए simple सा process हमारे यहां का traditional जो लगतार देखा होगा आप लोगों ने एक उच entry numbers होते हैं whatsapp के number है जिसके mark दर्सन में जिसके प्रियास में आपने देखा होगा कि लगतार आपको सफलता दिखिए रभी सर स्वयम हैं मैं हूँ अमरेश सर हैं बीके सुकला सर समिदान के साथ है राजकुमार सर है निरंजन सर है इसमें और सदस भी सामिल है मोईस सर है और भी नएने सदस से आपको दिखेंगे जो UPSI में लगतार आपको काम करते दिखें नवीन सर हैं गौरोपांडे सर इसमें इन्वाल्व होंगे सुधानसू सर हैं ये UPSI की आपकी ससक्त टीम है जो लगतार मेहनत करिए और लगतार आपके सफलता में सहायता आपको देगी मैंने उस टेलेवस की बात पहले से भी कर रखा है और अभी भी मैं सपस्ट कर देता हूँ हिंदी के लिए 40% क्योंकि मैं आपको एक सलाह दूँ एक बड़े भाई की तरह एक टीचर की तरह आप जिस बिसे की या जिस कोर्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं आप किसी की बात मत सुनिए सबसे पहले आप पार्टिक्रम उठा लीजिए कोर्स कंटेंट उठा लीजिए प्रीबियस एर पेपर उठा लीजिए क्योंकि बिसे नहीं पढ़ना है हमें वह पढ़ना है जो हमें सफल बनाएगा इसके लिए हमें सटीक रड़नीती खुद से डेबलब करनी होगी और मैं बताता हूँ कि अगर आप इसमें सफल नहीं है तो आप त्यारी मत करिए अगर आप ऐसा नहीं कर सकते हैं तो मत करिए और निस्जित तोर पर मैं आपको बता रहा हूँ कि हमारा प्रियास यही रहेगा हम पैटन वाइज चीजों को लेके चलेंगे हम आपको प्रीबेस एर चीजे समझाएं कि कैसे कैसे पूछा जाता है क्या नेचर है क्या बदलाव होगा सबसे इंपॉर्टन यह होता है कि परिच्छा के नब्ज को समझ करके हम सही समय पे सही तरह से बदलाव कर सके अपने अपने भी सह में और इसको हम लोग करेंगे और हमने पीछे किया भी है और यह हसास आपको होगा अलग-अलग courses बेकर आप हमसे जुड़े रहे हैं हिंदी के 40 प्रसन धाई नंबर का आपको क्लियर किया गया था मुल बिधी के भी 40 प्रसन धाई नंबर का मैस के भी आप देख रहे हैं 40 प्रसन धाई नंबर का और reasoning और कईस में अलग-अलग ऐसे पार्ट है जिसमें reasoning, current affairs कुछ ऐसे तारिक परिच्छड के पार्ट से जिसकी अलग प्रकार की भूमिक आपको दिखेगी तो कुल 160 questions का यहाँ पर combination है 400 नंबर को थेस करना है UPSI के लिए मैंने यहाँ पर update आपको संस्थान की team की प्रापरदी मैं एक research की बात कर रहा था मैंने यहाँ पर already लगा रखा था QPSI में इन topics से questions पूछे जाते हैं mathematics में अगर मैं अपने विशे की बात करूँ जो मैं आपको पढ़ाऊंगा खड़े होकर कहां से किस topic से कितने प्रसनाते हैं इसकी research भी आपके पास होनी चाहिए और उसी से हम लोग बेहतर कर सकेंगे यह कुछ भिशेस्ता है आप रभी सर को देख रहे हैं आपे team की कि हम अगर अपने paid batches में चलेंगे जो बहुत कुछ written एक फार्मिल्टी होती है written होना बाकी कुछ हसपष्ट करना हम कहके नहीं करके दिखाएं वो ज्यादा valued होता है जैसे हम आपको पढ़ाएं वो ज्यादा वैलूड प्रदिन पाज घंडे की classes, handwritten notes, PDF notes, live data, session, chapter wise practice, 20 practice set, test series, संभावित प्रसनोतर सिंखला, मेराथ अन, test series यह सारे part हैं किसी course curriculum के चाहे आप UPP में paste करते हैं हमें चाहे या UPSI में हमारे साथ आते हैं UPP की परिच्छा की preparation कर रहे हैं सभी भाई वहन UPP, entry for UPP और नंबर आपको 830390 0683 आप इस नंबर को note करें और इस पर entry for UPP लिख कर हमें जब बेजेंगे तो निश्चित तोर पर संस्थान संस्थान के educatives आप से संपर करेंगे आपको process बताएंगे batches में जुडने का और सही तरीके से आपको approach करने का यह प्रसंद देखें आयोग लिख कर देता है पुराना प्रसंद पर उठा के देखेंगे तो कई सारे changes आपको दिखेंगे जैसे कि यहां पर 38 प्रसंद दिया है समान गया और समाजिक भी से सामाइक भी से 37 कुश्चिन समान हिंदी से दिया है संख्यात्मक चमता mathematics से 38 दिया है लेकिन अगर आप previous प्रेयर के उठा को देखेंगे तो लगबग 20 से 22 कुश्चिन 17 से 18 कुश्चिन लगबग यह प्रारूप आपको दिखेंगा कई सारे ऐसे टर्म होंगी जो कि मैस से रिलेटेड रिजिनिंग में पूछे जाते हैं इसलिए रिजिनिंग के प्रसंदों की संख्या आपकी बढ़ जाएगी लगबग 50 क्या स्वास 45 से 50 तो रभी सरकाव को रिस्पॉंस इसमें दिखेगा उनका प्रयास दिखेगा मेहनत उनकी दिखेगी दो-दो नंबर का कुश्चन होता है 0.25 पी नेगेटिब होगी यह आपको प्लेयर करना है डेड़ सो में 300 मार्क्स का यहां पर टोटल डेड़ सो कुश्चन के लिए क्रिएट किया जाता है एउपी पी की रही बात यह टीम रही यह टीम का प्रयास आपको दिखेगा यह पूरा यह पड़ दिखेगा आप सभी लोग बिना किसी संकोच कि कि आप इन बैचिस में जुड़ करके हमारे साथ पढ़ाई लिखाई को प्रारम कर सकते हैं नंबर से कॉलिंग आप इन पर फोन करके किसी भी दोविधा में अपनी कन्फूजन को दूर कर सकते हैं रही बात यहां तक इसके बाद मैं आपको जो अपस्पस्ट करना चाहता ह कि आप हमारे साथ प्रति दिन ध्यान से दिखिएगा यह बाते में जो लिक रहा हूं यह आपके लिए महत्पूर्ण है प्रति दिन रात को नौ बजे कभी कोई बहुत कैजूल्टी बड़ी समस्या पड़ी तो हम आपको एक सूचना देकर कि क्लास भले रोग दे जैसे अम उसकी प्रैक्טिस होगी उसका कंटेंट होगा साथसाथ उसका नोट्स होगा इस सब कुछ हम प्रवाइट करेंगे पूरे मनोयोग से और पूरे इफ़ट और पूरे प्रयास के साथ आप हमसे रात की नौ बजे जोड़े सुबह के आठ बजे आप देख रहे होंगे इस अगले दो दिनों में आपको और सोचनाएं मिलने जा रही है, सबसे पहले तो रिजिनिंग की, ठीक है, आपको रवी सर रिजिनिंग लेकर कंटिन्यू करेंगे, और साथ-साथ हिंदी की भी सोचना आपको मिल जाएगी, अमरेश सर हिंदी के लिए आपके साथ जुडेंगे, और पूरी टीम जुडेगी, ऐसा नहीं है कि केवल इनी चार वी सियों के साथ पूरी टीम जुडेगी, बैचेस में प्रयास करेगी, यूटूब पर प्रयास करेगी, आप हमारे साथ सफलता का नया ध्याय लिख सकते हैं, अपने कंधे पर सितारे सजा सकते हैं, बढ़दी समलित होई है, हम आपको निरास किसी भी माद्यम से नहीं करेंगे, डिस्क्रिप्शन में टेरिग्राम ग्रूप है, आप उसको जॉइन कर लीजिए, आपको सूचनाय मिलती रहेंगी, सूचना क्लास का अपडेट और उसके लाइव होने की स्तिति, नोट्स, कंटेंट और एबरी अपडेट्स आपको वहाँ पर मिलता रहेगा, संस्थान का या चैनल आपके लिए हमेशा से बेहतर किया है, और आगे भी बेहतर करेगा, इसी कमिट्मेंट के साथ हम लोग इस प्रयास को इस मुहिम को प्रारम आज से कर रहे हैं, आप हमारे साथ ही बने, हमारे कोड करने में कोई कोर कसर नहीं छोड़ेंगे, आज मेरी तरफ से इतना ही, कल मैं फिर से मैथमेटिक्स को पढ़ाने के साथ आपके बैचस में 9 बज़े रात को आप से मिलूंगा, आज के लिए धन्यवाद, अपने सुझाओ, फीडबैक हमें कमेंट से प्रेसित करें धन्यवाद.